दोस्तों दुनिया में तो आपने कई सुमिम पूल देखे होंगे लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूँ दुनिया के खास अनोखे और अद्भूत पूल इन्हें देखकर आपका दिमाग चकरा जाएगा तो चलिए चलते हैं बीना समय गवाए लेकिन दोस्तों वीडियो चलू करने से पहले लाइक जरूर कर दें पहले नंबर पर आता है होटल लोगन ये सिमिम पूल दुनिया के सबसे बहतरीन खुबसूरत पूल में से एक है इस होटल को किसी एक आइसलेंड पे बनाया गया है वैसे तो इस होटल में बहुत सारे पूल है लेकिन काच का ये बना पूल लोगों को अपनी और ज्यादा करसित करता है कलास से बनाया पूल 15 मिटर लंबा और 5 मिटर चोड़ा है यहाँ आपको प्रकृति का बहत खुबसूरत नजारा देखने को मिलेगा नमबर 2 पर है दा एज पूल इंडोनेसिया में बनाया गए ये पूल दुनिया के सबसे बहतरीन पूल में से सुमार है इस पूल का एक हिस्सा बाहर की और निकला हुआ है जो इसे और भी खुबसूरत बनाती है इसका बाहरी हिस्सा गलास से बने होने के कारण इसमें सुमिंग करते समय ऐसा लगता है कि जैसे आप हवे में लटकते हुए पूल पर सुमिंग कर रहे है इस पूल से प्रकृतिक का खुबसूरत नजारा देखने को मिलता है इसलिए दुनिया भर के लोग यहाँ पर सुमिंग करने के लिए आते है जिंबाम्बे के एक जगह पर एक प्रकृतिक पूल है जो की जमीन से 180 क्लिमिंटर की उचाई पर बना है ये पूल सितंबर महिने से लेकर दिसंबर तक खुला रहता है अपने एडवेंचर को पूरा करने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं लेकिन इस पूल में जाने का खत्रा बना रहता है आपको बता दू कि इस पूल में 20 लोगों की जाने जा चुकी है इस पूल से आप सबसे खुबसुरत नजारे को देख सकते हैं ये पूल सबसे अजीबो गरीब है दोस्तों आपको स्विमिंग करना आता है या नहीं मुझे कमेंट के माद्धम से जरूर बताएं नमबर चार पर है कलर फूल लेक इंडोनेसिया के माउंट नेशनल पार्क में बनाया प्राकृतिक पूल बहाद ही अजीबो गरीब और रहसे मही है ये पूल बाकी पूलो से बहाद ही अलग है क्योंकि इसके पानी का रंग हमेशा बदलता रहता है जैसा कि आप इस वूड़ में देख पा रहे हैं तीन लेक एक साथ बने हैं और तीनो लेक का रंग अलग अलग है इसमें पहले लेक का रंग एकवा है दूसरे का रंग ब्लू, तीसरे लेक का रंग ब्राउन है चौकाने वाली बात तो यह है कि दोस्तों तीनों का रंग बदलता रहता है दोस्तों आप कौन से सिटी से बिलॉंग करते हैं? मुझे कमेंड के माध्यम से जरूर बताएं नमर पांच पर है वाइन पूल अब आपको समझ में आही गया होगा ऐसे ही जापान में एक बेहधी अजेबुगरी पूल बना है जहाँ पानी की जगा वाइन्स होती है यानि यह दारू से भरा हुआ होता है जिसमें आपको स्विमिंग करनी पड़ती है यहां आप स्विमिंग करते समय वाइंस का भी काफी अच्छे से मज़ा ले सकते हैं यानि वहां के स्टाप के दोरा वाइंस भी परोसा जाता है इसनों के पूल का मज़ा लेने दुनिया भर के कई लोग आते हैं दोस्तों अगर आपको मौका मिले तो आप कौन से पूल में जाना पसंद करेंगे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें अगर इस वीडियो पे 5000 लाइक्स और 1000 कमेंट्स आते हैं तो वीडियो का दुसरा पार्ट भी जल्द ही बनाऊंगा आसा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद